नमस्कार दोस्तों, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए हम देख रहे थे हिंदी व्याकरण, जिसके अंदर आज हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी जो रहेगी कारक की। दोस्तों कारक विभक्ति के बारे में आज हम यहाँ पर चर्चा करेंगे और साथ के अंदर महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्न भी देखेंगे जो विगत पर, जो प्रतियोगी परीक्षाएं उनके अंदर पूछे गए हैं कि किस प्रकार के कारक से रिलेटेड हिंदी के अंदर क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं। इसलिए सभी साथी अंत तक बने रहे। बाकी क्लासें अगर आप हिंदी व्याकरण की अटेंड करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर अटेंड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों कारक की ओर। सबसे पहले हम देखते हैं कि कारक कहते हैं किसको है, कारक है होता क्या है। तो देखिए कारक क्रिया को करने में जो सहायक होता है उसे ही कारक कहते हैं। क्रिया को करने में जो सहायक हो उसी को क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पर देखिए मित्रों, मैं एक वाक्य लिखता हूं आपके सामने कि मां बच्चे को दूध पिला रही है। वाक्य है आपका कि मां बच्चे को दूध पिला रही है। अब यहां पे देखिए मां बच्चे को दूध पिला रही है। अब यहां पर हम कारक है उसको पहचाने कैसे। मां बच्चे को दूध पिला रही है, यहां पे देखिए मां बच्चे को, यहां पे देखिए ये चिन्ह लगा हो रहा कारक का, ये जो सहायता हो रही है ना यहां पे क्रिया को करने में जो सहायता हो रही है उसी को कहते हैं क्या, कारक कहते हैं। यहां पर आपका को आ रहा है, को किसका, कर्म का चिन्ह है, तो कर्म कारक यहां पर हो गया। इसी प्रकार के वाक्य एग्जाम के अंदर दिए जाते हैं और यही वाक्य आपके पटवार, आरटेट दोनों भर्तियों के अंदर सेम वाक्य पूछा भी जा चुका है। दोस्तों बात करें कारक के प्रकारों की, तो हिंदी में जो कारक है वो आठ प्रकार के होते हैं। हिंदी के अंदर कारक कितने प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं दोस्तों। चलिए बात करते हैं एक एक कारक की। कारक के चिन्ह या विभक्ति, जो कारक का चिन्ह होता है वो विभक्ति कहलाता है। तो ये देखिए कारक चिन्ह विभक्ति, कारक और उसका चिन्ह, यहां से आप आसानी से याद रख सकते हैं। देखिए कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए को के वास्ते, आपको इतना याद रखना, संप्रदान के लिए अपादान से अलग होना, संबंध काके की रारेरी, अधिकरण में पेपर, संबोधन हे अरे। ये चिन्ह है। अगर आपने ये इतना सा याद कर लिया, इतने से आपका संपूर्ण कारक है जो हिंदी के अंदर है वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग संबंध काके की अधिकरण में पेपर संबोधन हे अरे, बस इतना ही आपको याद करना है दोस्तों।
ये चिन्ह है जो कर्ता के साथ ने चिन्ह मिलेगा, कर्म के साथ को चिन्ह मिलेगा, करण के साथ से सहायता का भाव होगा जिसके अंदर से चिन्ह मिलेगा। संप्रदान के लिए के लिए, को, के वास्ते ये चिन्ह मिलेंगे। अपादान के लिए से, जहां पर अलग होने का अर्थ होगा। यहां पे देखिए से यहां पर भी आ रहा है, यहां पर भी आ रहा है, यहां पर तो कोई सहायता के लिए से का प्रयोग हो रहा है, जबकि यहां पर देखिए नीचे आप जो आपका अपादान है यहां पर अलग होने के, जैसे पेड़ से पत्ता अलग होता है तो वहां पर से है वो अलग होने के अर्थ में अपादान कारक बनता है। संबंध के अंदर का, की, के, रा, री, रे ये चिन्ह लगते हैं। अधिकरण के साथ में, प, पर लगता है। संबोधन के लिए हे, अरे ये चिन्ह लगते हैं दोस्तों। तो चलिए अब एक एक कारक के बारे में हम अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हमारा आता है कर्ता कारक दोस्तों। देखिए कर्ता कारक, संज्ञा व सर्वनाम का वह रूप जिसके द्वारा क्रिया के करने वाले का बोध होता है। जो क्रिया है उसको कर कौन रहा है, अगर उसका बोध हो तो उसको कहेंगे कर्ता कारक। समझिए, संज्ञा व सर्वनाम का वह रूप जिसके द्वारा क्रिया के करने वाले का बोध हो, अर्थात क्रिया को करने वाला ही क्या कहलाता है, कर्ता कारक कहलाता है। और इसका चिन्ह क्या होता है, चिन्ह इसका होता है ने दोस्तों। इसका प्रयोग भूतकालिक क्रिया के साथ होता है, जैसे राम ने गाना गाया, पहले भूतकाल, भूतकाल से रिलेटेड है ना वाक्य, राम ने, अब यहां पे देखिए राम ने, तो कारक कर्ता कारक हो गया। स्नेहा ने पाठ पढ़ाया, स्नेहा ने पाठ पढ़ाया भूतकालिक है, और यहां पे देखिए ने। अब देखिए ये भूतकाल के अंदर तो ने का प्रयोग होता है, जब क्रिया वर्तमान व भविष्य में आती है तो ने विभक्ति का लोप हो जाता है। कारक तो करता रहता है, लेकिन जो ने विभक्ति है ये नहीं लगती है वाक्य के साथ। जैसे श्याम खाना खाएगा, भविष्य की बात हो रही है, यहां पर हमें पता है कर्ता कारक है, श्याम खाना खाएगा, विभक्ति का लोप है, कर्ता कारक है। इसी प्रकार मनीष को पढ़ना चाहिए, वर्तमान की बात हो रही है कि मनीष को पढ़ना चाहिए, लेकिन आपको क्या यहां पर ने दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है। यह है आपका कर्ता कारक। दूसरा जो कारक आता है वो आता है आपका कर्म कारक। देखिए जब संज्ञा या सर्वनाम पर क्रिया का फल पड़ता है, संज्ञा और सर्वनाम पर जब क्रिया का फल पड़ता है तो उस वह कर्म कारक कहलाता है। देखिए कर्ता, कर्म और क्रिया। अब यहां पे देखिए क्रिया का फल पड़ता है, कर्ता या यानी कर्ता के रूप में संज्ञा या सर्वनाम है, तो क्रिया का फल यहाँ पर पड़ रहा है, उसके मध्य में आ रहा है कर्म दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर चिन्ह क्या होता है कर्म कारक का? को होता है। चिन्ह क्या होता है? को चिन्ह होता है। अब देखिए नोट, संजीव कर्म कारक शब्द के साथ को विभक्ति लगती है, निर्जीव के साथ नहीं। संजीव कर्म कारक है, अगर सजीव है तो उसके साथ को विभक्ति आपको मिलेगी, निर्जीव के साथ को विभक्ति नहीं मिलेगी। जैसे देखिए, राम ने रावण को मारा, कर्ता का काम राम कर रहा है, कर्म का काम रावण कर रहा है, को को कर्म, ये देखिए ये आपकी विभक्ति। श्याम बाजार को, श्याम बाजार को, तो यहाँ पे श्याम कर्ता, बाजार कर्म, जाता है क्रिया, को क्या है विभक्ति, तो कारक कौन सा हो गया? कर्म कारक हो गया आपका। तीसरे कारक की ओर चलिए, तीसरा प्रकार कारक का आता है करण कारक। कर्ता जिस साधन से क्रिया करता है उस साधन को ही करण कारक कहते हैं। करण का मतलब कोई करता है जो कोई काम कर रहा है, क्रिया कर रहा है, वह जिसकी सहायता से वह क्रिया कर रहा है, जिस साधन से, उसी को करण कहते हैं। और करण का चिन्ह होता है से दोस्तों, के साथ में भी, इसका भी प्रयोग करण कारक में किया जाता है, के साथ या में भी का भी, से के साथ, से के अलावा के साथ है, में भी है इनका भी। जैसे उदाहरण देखिए, श्याम कलम से लिखता है। अब श्याम क्रिया कर रहा है लिखने की, किसकी सहायता से, किस साधन से? कलम से। तो कलम के साथ ये से लगा हुआ, कारण कौन सा हो गया? करण कारक। गीता चाकू से पपीता काटती है, गीता पपीता काट रही है, लेकिन सहायता किसकी ले रही है? चाकू की। और ये साथ में देखिए से लगा हुआ। दिनेश पिता के साथ बाजार गया, यहां पे देखिए दिनेश बाजार जा रहा है, किसके साथ? साधन क्या है? पिता। तो यहां पे देखिए के साथ, ये रहा आपका के साथ, ये होता है आपका कारण कारक दोस्तों। चौथा जो हमारा कारक आता है, चौथा प्रकार है कारक का संप्रदान कारक, इंपॉर्टेंट है ये भी। कारक का वह स्वरूप जिसके लिए कर्ता काम करता है, कारक का वह स्वरूप जिसके लिए कर्ता काम करता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। वापस देखिए, कारक का वह स्वरूप जिसके लिए कर्ता काम करता है उसको कहते हैं संप्रदान। कर्ता जिसके लिए काम करेगा, अब देखिए इसके लिए चिन्ह के लिए भी है, को भी है, के वास्ते भी है। संप्रदान कारक है, उसके लिए के लिए हम पढ़ते हैं, लेकिन को और के वास्ते ये मुख्य है दोस्तों। जब क्रिया द्विकर्मी होती है तो को विभक्ति प्रदर्शित की जाती है दोस्तों। और यहां से आप अगर रीट की तैयारी कर रहे हैं, सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं या किसी भी राज्य की टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो मित्रों यहां से जो नोट लगाया गया है यहां से एग्जाम में क्वेश्चन मिल सकता है। हेतु, वास्ते और निमित्त आदि शब्दों के योग में संप्रदान कारक का प्रयोग किया जाता है। हेतु मिले, वास्ते मिले या निमित्त मिले, ये तीनों शब्द अगर आपको मिलते हैं तो कोई से भी वाक्य में, तो वहां पर संप्रदान कारक होगा। कर्म व संप्रदान दोनों को में को विभक्ति चिन्ह है, किंतु कर्म कारक को विभक्ति क्रम के साथ प्रयुक्त होती है, जबकि संप्रदान में कुछ देने के भाव में। संप्रदान के अंदर जो को विभक्ति लगती है वो किसी को कुछ देने के लिए। जैसे उदाहरण देखिए, राम ने सीता को पुस्तक दी। अब यहां पे देखिए सीता को पुस्तक दे रही है, मतलब संप्रदान कारक है। और इसी प्रकार का एग्जाम में उदाहरण आता है, को देखेंगे और कर्म कारक कर देंगे तो हो जाएगा गलत, इसलिए ध्यान रखें। इधर देखिए, मोहन नौकरी के वास्ते इधर उधर भटक रहा है, यहां पे कुछ नहीं मिल रहा है, के वास्ते मिल रहा है, के वास्ते, तो के वास्ते हो, के लिए हो, को हो या हेतु वास्ते या निमित्त हो, इनकी स्थिति में हमेशा संप्रदान कारक होता है दोस्तों। आगे चलिए, पांचवा जो प्रकार है अपादान कारक। कौन सा आ रहा है? अपादान कारक। जिस वाक्य के द्वारा किसी व्यक्ति या वस्तु का किसी अन्य व्यक्ति या वस्तु से पृथकता का बोध होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। यानी कि अलग होने का बोध। अगर वाक्य में आपको ऐसा लग रहा है कोई वस्तु है, कोई व्यक्ति है जो अलग हो रहा है, अलग होने का वाक्य भाव दे रहा है, तो वहां पर आपका अपादान कारक रहेगा। बात करें चिन्ह की तो इसका चिन्ह होता है से, लेकिन ये लगता किसके अर्थ में है? अलग होने के अर्थ में दोस्तों। अब देखिए नोट, उत्पत्ति स्थल, बे, लजाने का भाव, ग्रहण करने का भाव, तुलनात्मक अध्ययन, दूरी एवं कारण आदि में इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों। जैसे देखिए गंगा हिमालय से निकलती है, हिमालय क्या उत्पत्ति स्थल है, हिमालय से कौन निकल रही है? गंगा निकल रही है, तो हिमालय से गंगा अलग हो रही है, मतलब अपादान कारक हो गया। बहू ससुर से लजाती है, लजाने के भाव में, ससुर से लजाती है तो लजाने का भाव आ गया तो यहाँ पर अपादान कारक। आगे देखिए, सीता गीता से चतुर है, तुलनात्मक अध्ययन हो रहा है यहाँ पे। सीता है जो गीता से चतुर है तो कौन सा हो गया? अपादान। अब दूरी एवं कारण हो या ग्रहण करने का भाव हो, वहाँ पर भी आपका क्या होता है? अपादान कारक होता है दोस्तों। आगे चलिए, छठवां जो हमारा कारक आता है, छठवां प्रकार, वो है संबंध कारक। कारक के जिस रूप से वाक्य में संबंधता का बोध होता है, आपस में संबंध बताया जाता है वाक्य के अंदर, उसे संबंध कारक कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? संबंध कारक। चिन्ह देखिए, का, की, के, रा, री, रे, ना, नी, ने, ये चिन्ह आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे दोस्तों। जैसे करणी माता का मंदिर प्रसिद्ध है, करणी माता का मंदिर प्रसिद्ध है, का विभक्ति मिल रही है, मतलब संबंध प्रकट हो रहा है। राम की पुस्तक खो गई, राम की पुस्तक खो गई, संबंध कारक। अपना कार्य स्वयं करे, ये देखिए ना नी ने ना, अपना कार्य स्वयं करें, तो का की के रारी रे नानी ने ये मिले और आपस में संबंध दर्शाने वाला वाक्य हो तो वहाँ पर संबंध कारक होता है दोस्तों। आगे चलिए, सातवां कारक का जो प्रकार है वो है अधिकरण कारक। कारक के जिस रूप से उस स्थान या आधार का बोध हो जहाँ पर क्रिया हुई है, कारक के जिस रूप से उस स्थान या आधार का बोध हो जहाँ पर क्या हुई है, क्रिया हुई है, उसे अधिकरण कहते हैं। चिन्ह होता है इसका मैं, पर, पे। देखिए, कारक के जिस रूप से उस स्थान या उस आधार का बोध हो जहाँ पर, अगर वाक्य दिया गया है और उसमें आपको ऐसा लग रहा है जहाँ पर क्रिया हो रही है उसका बोध आपको करवाया जा रहा है, तो वहाँ पर अधिकरण कारक होगा। अंदर शब्द के साथ इसका प्रयोग किया जाता है, अंदर शब्द के साथ भी इसका प्रयोग होता है। जैसे वायुयान आकाश में उड़ रहा है, यहाँ पे देखिए में लगा हुआ है। कुएँ पर पानी कौन भर रहा है, पर लगा हुआ है। कुएँ पर पानी कौन भर रहा है, तो मैं पे पर ये जहाँ पर भी आपको मिले वहाँ पर बिना सोचे बिना समझे बिना देखे अधिकरण कारक कर देना। अब देखते हैं आठवां प्रकार। कारक का जो आठवां प्रकार है वो है संबोधन कारक। दोस्तों देखिए, वाक्य में जब किसी संज्ञा या सर्वनाम को बुलाया या पुकारा जाए तो उसे कारक कहते हैं।
उसे संबोधन कारक कहते हैं, समझे? इसका चिन्ह होता है हे, ओ, अरे, हाय। आप बोलते नहीं आप किसी का पॉइंट, अगर आप पीछे चल रहे हैं, आपका दोस्त आपसे आगे चल रहा है, तो आप बोलते हो अरे, ओहो, तो ये क्या है आपका संबोधन है दोस्तों। जैसे देखिए, अरे मोहन इधर आओ, अरे मोहन इधर आओ, हे प्रभु रक्षा करना, तो ये होता है आपका संबोधन कारक। ये थे आठ संबोधन कारक। लेकिन मित्रों साथ में आपके अभ्यास प्रश्न भी है पंद्रह। तो चलते हैं अभ्यास प्रश्नों की ओर, और पंद्रह के पंद्रह किसी ना किसी प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए हैं। तो देखिए प्रश्न नंबर एक, झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, मैं कारक कौन सा है? झगड़ा मेरे और उसके मध्य था, कारक कौन सा है? अब कमेंट करके बताइए, संबंध है, अधिकरण है, करण है या कर्म है? कौन सा कारक यहां पर प्रयुक्त हो रहा है? झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, ये क्या लगा हुआ है यहां पे? ये किसके चिन्ह जो है चिन्ह है दोस्तों, किसका चिन्ह है ये? अधिकरण का, में पे पर, तो कौन सा हो गया? अधिकरण कारक हो गया। दो नंबर क्वेश्चन देखिए, गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो, में कौन सा कारक है? करण कारक, अपादान कारक, संप्रदान कारक या कर्ता कारक? गरीबू गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो मित्रों, इंपॉर्टेंट है ये, गरीब गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो। यहां पे देखिए आप निमित्त क्या लग रहा है? निमित्त, हेतु, वास्ते। यहां पर कौन सा कारक होता है? संप्रदान कारक होता है। तो तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए तीन नंबर में, मां बच्चे को दूध पिला रही है, में कौन सा कारक है? मां बच्चे को दूध पिला रही है, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक या कर्म कारक? मां बच्चे को, को किसका होता है? कर्ता ने कर्म को, तो कौन सा कारक हो गया? कर्म कारक आपका यहां पर हो गया दोस्तों। आगे चलिए चार नंबर क्वेश्चन है, किस क्रम में संप्रदान कारक है? किस क्रम के अंदर संप्रदान कारक है मित्रों बताइए। यहां पर तीन वा, चार वाक्य दिए गए हैं आपको और आपको पूछा जा रहा है कि संप्रदान कारक किसके अंदर है। हमने चिड़ियाघर में पक्षी देखे, गरीब के निमित्त वस्त्र दान करो, सांप को लाठी से मारो, कलम मेज पर है। अब बताइए किस क्रम में संप्रदान कारक है जो दिखाई दे रहा आपको? संप्रदान। तो देखिए यहाँ पे ये निमित्त का प्रयोग हो रहा है, मतलब संप्रदान कारक है यहाँ पे। आगे चलिए, किस क्रम में कर्ता कारक नहीं है?
कर्ता कारक किसमें नहीं है? पहला सचिन क्रिकेट खेल रहा है, खेल रहा है, वर्तमान की बात कर रहा है तो चिन्ह नहीं मिलेगा कर्ता ने, ने चिन्ह यहां पर नहीं मिलेगा। बिजली, ये आपका कर्ता कारक नहीं है। सुरेश ने सूर, सूरज को बुलाया, तो भूत की बात हो रही है और यहां पे देखिए ने चिन्ह मिल रहा है। संजय व्यायाम करता है, वर्तमान की बात, तो यहां पर क्या है आपका ने चिन्ह नहीं मिलेगा, तो यहां पे आपका दो नंबर ऑप्शन सही है। आगे चलिए, वीरू ने देश के हेतु बलिदान दे दिया में कौन सा कारक है? वीरू ने देश के हेतु बलिदान दे दिया, यहां पे देखिए हेतु करता है, करण है, संप्रदान है या अपादान है? हेतु, निमित्त, वास्ते, कौन से कारक में? संप्रदान कारक के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपादान कारक के संबंध में कौन सा उदाहरण नहीं है? मैं जयपुर से चला आ रहा हूं, पृथ्वी, सूर्य पृथ्वी से दूर है, राजीव छत से कूद पड़ा, सब प्राणी आंखों से देखते हैं। अब देखिए यहां पे आपको पूछा है अपादान कारक है वो किसके अंदर नहीं है। अपादान में सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो होती है दोस्तों अलग होने का भाव। मैं जयपुर से चला आ रहा हूं, जयपुर से अलग हो रहा हूं, अपादान है। सूर्य पृथ्वी से दूर है, मतलब दोनों के अंदर दूरी या अलग का भाव बताया जा रहा है। राजीव छत से अलग हो गया यानी कूद गया, तो सब प्राणी आंखों से देखते हैं, यहां पर कोई अलग होने का भाव नहीं है। तो चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे अपादान का नहीं है उदाहरण। आगे चलिए, कौन सा क्रम सही नहीं है? पहला, पेड़ से पत्ता गिरा करण कारक है क्या? नहीं है, अपादान कारक है। यहां पे पेड़ से पत्ता अलग हो रहा है, अपादान, तो पहला ही ऑप्शन सही है यहां पे। ओ लड़के धीरे चल, संबोधन कारक। छत के ऊपर चले जाओ, छत के ऊपर चले जाओ, तो यहां पे देखिए छत के ऊपर चले जाओ अधिकरण कारक। छत के ऊपर, ये देखिए आसमान का रंग नीला है, का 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 संबंध कारक। आगे चलिए, किस क्रम में करण कारक नहीं है? करण कारक किसमें नहीं है? पहला देखिए, लड़का छत से गिर पड़ा, तो लड़का छत से गिरा मतलब छत से अलग हुआ है, अलग हुआ है तो कौन सा होगा? अपादान होगा या करण होगा? अपादान होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे एक नंबर ऑप्शन सही है आपका। आगे चलिए, देवेंद्र मैदान में खेल रहा है, पंक्ति में कौन सा कारक है? देवेंद्र मैदान में, यहाँ पे देखिए में और में पे पर किसके अंतर्गत आते हैं ये? ये आते हैं आपके अधिकरण कारक के अंदर। चार नंबर ऑप्शन सही है यहाँ पे। आगे चलिए, रेखांकित का कारक बताइए। मेंढक को पत्थर से मत मारो, रेखांकित दिया आपको पत्थर पत्थर के साथ लगा हुआ है से, अब पूछा है कारक बताना। तो बताइए मित्रों, कर्ता ने कर्म को करण से, दो जगह एक अलग होने के अर्थ में एक से का होता है करण के साथ। तो मेंढक को पत्थर एक करण का, पत्थर से, यहाँ पर क्या अलग हो रहे हैं? नहीं हो रहे हैं, मतलब कारक कौन सा होगा? करण कारक होगा। ऑप्शन तीन सही रहेगा। आगे चलिए, इस क्रम में संप्रदान कारक का सही प्रयोग हुआ है। संप्रदान कारक का पहला है, बच्चों के लिए मिठाई लाओ, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, और यहाँ पर भी आपका प्रयोग के लिए हो रहा है, मतलब संप्रदान कारक है पहले में। तेरह नंबर है, क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उससे कौन सा कारक कहते हैं? क्रिया का प्रभाव या फल है जो संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उसको कर्ता, अपादान, संप्रदान या कर्म, उसको कर्म कारक कहा जाता है। नेक्स्ट चौदह नंबर, निम्नलिखित में से अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह होता है। अपादान कारक कहां पर यूज में लेते हैं? जहां पर अलग होने का भाव हो, पेड़ से पत्ता गिरा, राम छत से कूद गया, यहाँ पे अलग होने का भाव है, तो से अलग होने के लिए अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह से है दोस्तों। और अंतिम क्वेश्चन देखिए पंद्रह नंबर है, अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी में कौन सा कारक है? अमेरिका ने भारत को और को के साथ आर्थिक सहायता देने के भावार्थ में कौन सा आता है? संप्रदान कारक आता है। तो ऑप्शन आपका तीन यहाँ पे सही रहेगा। ये था कारक टॉपिक टॉप पंद्रह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। कैसे लगे आज के ये टॉपिक और ये पर्सन दोस्तों, कमेंट करके बता दें। और जो साथी किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं वो इंस्टाग्राम पर मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।